Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो गाइस, आज जो इस वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ वो वैकेंसीज आपकी आउट की गई है Oil India Limited की तरफ से। वेरियस पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जिसे कि सिंपली टेंथ पास, ट्वेल्थ पास और ITI, diploma candidate, degree candidate apply कर सकते हैं। एक बिग अपॉर्चुनिटी है टोटली गवर्नमेंट जॉब के लिए। खास करके मैं आईटीआई वालों काफ़ी काफ़ी कमेंट करते हैं कि सर आईटीआई लेवल पे कोई वैकेंसीज निकलती नहीं, तो लो भाई निकल चुकी है। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई करें। तो चलिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए फुल डिटेल्स की जानकारी इस वीडियो में बात करेंगे, साथ में जानेंगे कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं, एलिजिबिलिटी कंडीशन, एज लिमिट, कौन कौन सी पोस्ट पर कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है, सिलेक्शन प्रोसेस, एप्लीकेशन प्रोसेस, इसमें सैलरी आपको कितनी मिलेगी, टोटली डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले मैं बता दूं, आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपको पल पल मिलती रहे। गाइस, अगर आप GATE 2022 या फिर 23 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप सबके लिए बिग अपडेट है। Unacademy आप सबके लिए न्यू बैच यहां पर स्टार्ट करने जा रही है फॉर Civil के लिए एंड Mechanical के लिए। तो जो भी कैंडिडेट GATE 2022 23 की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं और पहली बार में, यानी पहली बार में अच्छे परसेंटेज के साथ वो GATE क्रैक करना चाहते हैं, तो आपके सामने एक बिग अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। इंडिया के टॉप एजुकेटर से यहाँ पर आपको पढ़ने का मौका मिल रहा है गाइस। तो ये कोर्स आप ज़रूर परचेज करें, आप अच्छे परसेंटेज के साथ में GATE क्रैक करना चाहते हैं तो। आप देख सकते हैं इंडिया के बेस्ट एजुकेटर में से जसपाल सिंह, दुष्यंत सिरा और अनिरुद्ध सिंह, रजत ज्वारी और शोभित श्रीवास्तव, ये आपके Civil इंजीनियरिंग के एजुकेटर हैं। Mechanical के लिए मैं बात करूँ तो प्रवीण कुलकर्णी, जयस गिल, आकाश त्यागी, राजीव सिंह एंड आदित्य गुप्ता सर से आपको पढ़ने का मौका मिल रहा है। ये काफ़ी सरल और प्रैक्टिकली वाइज आपको यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं। गाइस, ये कोर्स आप परचेज करना चाहते हैं कर सकते हैं। स्टार्ट हो रहा है '28 December 2020 से। जो भी आपको पेड यहाँ पर लगने वाले हैं, ये देख सकते हैं, ये आपके GATE 2023 के लिए। ये आपको फुल पेमेंट नहीं करना है गाइस। हमारा कोड यूज कीजिएगा dilipg10, जहाँ से आपको 10% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो एक बिग अपॉर्चुनिटी है जो GATE है क्रैक करने का, आप यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो लेट्स क्रैक इट. तो गाइज ये रही ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं, Oil India Limited से ये रिक्रूटमेंट आउट की गई है और टोटली गवर्नमेंट जॉब है। तो ज़रा ध्यान से देखिएगा, हम टेबल वाइज बात करने वाले हैं। सबसे पहले पोस्ट के बारे में बात करेंगे और नंबर ऑफ पोस्ट की, नेक्स्ट उसमें क्या क्वालिफिकेशंस रखी गई है और इसमें कौन से जो है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए जो पहचान क्या होनी चाहिए वो यहाँ पर बताइए। पीडब्ल्यूबीडी कम्युनिटी ध्यान रखिएगा। चलिए सबसे पहले बात करें तो असिस्टेंट ऑपरेटर यानी फिटर ग्रेड फाइव की पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। इसमें सैलरी तेरह हज़ार पाँच सौ से लेकर अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको मिलने वाली है। टोटल एक ही वैकेंसीज है जो कि यहाँ पर ओनली अनुसूचित जनजाति के लिए है। इसमें कोई भी सरकारी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। उसके साथ उसमें से सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से फीटर ट्रेड में आईटीआई की डिग्री होनी चाहिए, यानी आईटीआई फीटर में पास आउट होना ही सिंपल है। टेंथ विद आईटीआई तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक बड़ी बात मैं ये बता दूं, सरकारी मान्यता प्राप्त इसका मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट आईटीआई से किए हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सभी आईटीआई को सर्टिफिकेट सरकार द्वारा ही मिलता है, तो आप अप्लाई ज़रूर करें और कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें इलेक्ट्रिशियन की पोस्ट पर, और इसमें जो जनरल के लिए वैकेंसीज निकाली गई है, तो जहां पर जनरल आ जाती है सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर भी टेंथ पास होनी चाहिए और इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के साथ आपको आईटीआई की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही सरकारी इलेक्ट्रिकल लाइसेंस बोर्ड द्वारा जारी एक वैध यानी कि वैलिड आपका इलेक्ट्रिकल वर्कमैन परमिट का एक आपकी सर्टिफिकेट होनी चाहिए। आप फिर श्रेणी वन या फिर श्रेणी टू, उससे कोई जो फ़र्क है वो नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है ड्राफ्टमैन Civil के लिए ग्रेड फाइव की पोस्ट है, इसमें भी सैलरी सेम है, तो जनरल में पोस्ट है तो सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और tenth with ITI pass out होनी चाहिए और जितने आपको जो संस्थान है ड्राफ्टमैन Civil में आईटीआई जो होनी चाहिए गाइस। नेक्स्ट है उसके बाद कनिष्ठ के सहायक फर्स्ट के लिपिक सह कंप्यूटर यानी ऑपरेटर ग्रेड फाइव के लिए है, सैलरी इसमें भी सेम है, दो एक टोटल चार वैकेंसी है, तो कैटेगरी वाइज डिवाइड की गई है, ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, यानी कि किसी भी अपने आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी भी किया हो आप अप्लाई कर सकते हो। कंप्यूटर एप्लीकेशन में न्यूनतम छः माह का आपका पास डिप्लोमा प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि छः मंथ की आपकी जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन में उसकी सर्टिफिकेट होनी चाहिए। नेक्स्ट तीस शब्द प्रति मिनट हिंदी सहित कंप्यूटर टाइपिंग में पड़ता है, यानी कि तीस वर्ड पर मिनट आपका पर टाइपिंग का जो स्पीड है वो होनी चाहिए। नेक्स्ट बात वरिष्ठ सहायक है और ये हिंदी अनुवादक के लिए है, तो इसमें आपकी सेवेंथ ग्रेड पे के अनुसार आपको सैलरी मिलेगी, तो अच्छी खासी सैलरी है, सोलह हज़ार से लेकर चौंतीस हज़ार के बीच मिलती है। इसमें जनरल में पोस्ट है तो अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में स्नातक किसी भी स्ट्रीम में हो, देख सकते हैं गाइज आपका स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। ऐच्छिक अंग्रेजी विषय ज़रूर होना चाहिए, तो ध्यान रहे, यानी कि ग्रेजुएट कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ आपको किसी सरका, सरकारी मान्यता प्राप्त हिंदी अनुवादक पाठ्यक्रम में प्रमाण पत्र या डिप्लोमा होनी चाहिए। कंप्यूटर एप्लीकेशन में छः माह की कोर्स इसमें भी मांगा गया है। नेक्स्ट है वही चीज़ है, हिंदी में टाइपिंग उसमें अच्छी होनी चाहिए, ये कैंडिडेट जो भी अप्लाई करेंगे यहाँ पर वरिष्ठ सहायक में। और आपका एक वरिष्ठ सहायक के लिए है लेखा ग्रेड सेवेंथ के, इसमें भी सैलरी सेम है और इसी भी इसमें भी आपके पास ग्रेजुएट की डिग्री साथ में बीकॉम स्नातक होनी चाहिए। ये कोई भी स्नातक नहीं चलेगा, बीकॉम की डिग्री कंप्यूटर एप्लीकेशन में छः माह का डिप्लोमा इसमें भी मांगे गया है। टेक्नीशियन के लिए रासायनिक प्रयोगशाला में है और एक वैकेंसी है, इसमें टोटली वो भी जनरल सभी अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में रसायन विज्ञान में भौतिकी और गणित विषय में बीएससी स्नातक यानी कि बीएससी से साइंस से ग्रेजुएट होने हैं बीएससी में तो ये अप्लाई करें, वो भी आपका रसायन विज्ञान और भौतिकी में।
तो समझ सकते हो आप। और उम्मीदवार को एमएस ऑफिस की पूरी जानकारी होनी चाहिए अगर इसमें अप्लाई कर रहे हैं। वरिष्ठ अभियंता Civil ग्रेड एट के लिए वैकेंसी है, इसमें भी, भी सभी अप्लाई कर सकते हैं। ये वेतनमान एट के अनुसार है, तो देख सकते हैं सत्रह हज़ार से लेकर अड़तीस हज़ार आपको पेमेंट मिलने वाली है। इसमें भी तीन साल की आपकी इंजीनियरिंग में आपका होना चाहिए डिप्लोमा, तो अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर एप्लीकेशन में सिक्स मंथ की होनी चाहिए आपके पास एक्सपीरियंस और सर्टिफिकेट। यहाँ पर मैं एज लिमिट की मैं बात करूँ तो अठारह साल से लेकर तीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें से एस टी एस सी वालों को फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी आपका लगने वाला है गाइस, जो कि दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी आपको जो ओबीसी से श्रेणी संबंधित उम्मीदवारों से लिया जाएगा, बैंक शुल्क और जीएसटी आदि को छोड़कर। ये जनरल और ओबीसी का ही पेमेंट है। उसके बाद जितने भी एसटी एससी कैंडिडेट हैं उसके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला नहीं। सिलेक्शन प्रोसेस की मैं बात करूं तो फर्स्ट चरण में आपका सीबीटी होगा और दूसरा चरण में आपका स्किल टेस्ट होगा। तो देख सकते हैं फर्स्ट चरण में कितने कैंडिडेट का यहाँ पर सीबीटी होने वाला है, ये हाँ में बताया गया है। और चरण टू में कौन कौन सा हाँ है कौन कौन सा नहीं है ये देख सकते हैं। वरिष्ठ सहायक के लिए ही स्किल टेस्ट होगा, उसके अलावा किसकी किसी का भी स्किल टेस्ट नहीं होने वाला है। एग्जाम्स क्या क्या होगा देख सकते हैं। सिलेबस सामान्य वही होगा, जनरल इंग्लिश एंड आपका जो है सामान्य ज्ञान जीके वगैरह, जिसमें से ट्वेंटी परसेंट आपका उसमें होगा। और तर्क कौशल, अंक गणित, संख्यात्मक और मानसिक योग्यता इसमें बीस परसेंट है, यानी कि अपना मैथ रहेगा और रीजनिंग रहेगा। और ज्ञान क्षेत्र या विषय के ज्ञान से संबंधित यानी कि जनरल अवेयरनेस सिक्सटी परसेंट आपका रहेगा ज्ञान क्षेत्र, यानी कि जो भी आपका ट्रेड से रिलेटेड अप्लाई कर रहे हैं उसका सिक्सटी परसेंट रहेगा। जैसे कि आप इलेक्ट्रिशियन है तो इलेक्ट्र इलेक्ट्रिकल से संबंधित होगा, आप अदर से अप्लाई कर रहे हैं, आप जैसे फिटर है तो उसके संबंधित रहेगा सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन वो है। वो बस यही इस तरह से आपका, आपका होगा C B T exams. Total hundred marks होंगे, देख सकते हैं। ऑब्जेक्टिव एक अंक दिया जाएगा और एक गलत करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आपके अंक है वो काट लिए जाएंगे। और इसका टाइम रहेगा दो घंटे का, तो काफ़ी अच्छा टाइम दिया जा रहा है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है ज़रूर अप्लाई करें। देखिए अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ही अच्छी खासी निकली हुई है आप सबके लिए। तो गाइस इस फॉर्म को जो भी कैंडिडेट फिल करना चाहते हैं फिल कर सकते हैं। बीस जनवरी तक लास्ट डेट है। ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। ऑनलाइन आवेदन आपको कैसे करना आप, आप देख सकते हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं पर फॉर्म फिलअप होगा और इक्कीस दिसंबर से स्टार्ट है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है ज़रूर अप्लाई कर। तो गाइज़ यही है जनरल इन्फॉर्मेशन, होपफुली समझ आ चुका होगा। जितने भी कैंडिडेट हैं फिर भी कोई डाउट हो कमेंट कीजिए, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। अदरवाइज हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।